16 दिन, 41 मजदूर और दिन राज जारी रेस्क्यू ओपरेशन बीटते हर पल के साथ मानो मुत्तरकाशी के सिल्कियारा चनल में फसे मजदूरों के साथ देश के धैर्य की भी परीक्षा हो रही है राजिय से लेकर केंद्र सरकार तक इस पर हर पल नजर बनाए हुए है राहत बचाओ दल के साथ सीना भी दिन रात एक करके मजदूरों को बाहर निकालने के लिए सारी कोशिशे कर रही है हर रोज इसी उमीद से बड़ी बड़ी इंपोर्टेट मशीनों से लेकर तमाम तरहा की तकनीगों का इस्तेमाल कर मजदूरों तक पहुँशने की लगातार कोशिश की जाती रही है मगर सारे प्लांस और सारे ओपरेशन्स पर जैसे असफलता का ग्रहन लग जा रहा है और इस काम के लिए सेना ने अपने ओपरेशन में जोड़ा है ड्रोन मैन ओफ इंडिया के नाम से मशूर लखनओ के रोबोटिक साइंटिस्ट मिलिंद राज को अब इस रेस्क्यू ओपरेशन में मिलिंद की भी मदद ली जाएगी आएए पहले जानते हैं कौन है मिलिंद राज और फिर जानते हैं कैसे वो रेस्क्यू ओपरेशन में काम करेंगे दरसल लखनओ के रहने वाले मिलिंद राज एक रोबोटिक साइंटिस्ट है जो तक्नीके तोर पर भारतिय सेना को मजबूत करने का काम कर रहे हैं आएए खुद जानते हैं मिलिंद राज से कैसे उनके ड्रोण्स और रोबोट सुरंग में फसे मज़़ूरों की मदद करेंगे यह एक रेस्क्यू रोबोटिक सिस्टम है यह मातर 40 घंटे के अंदर बनाये गया है तो इसका जो परपस यह है कि उस एरिया में जहां पे मुश्किल से नेटवर्क भी रिसीव होता हो वहां पे यह हाई स्पीड इंटरनेट सर्विस देगा जिसकी मदद से हम लोग ट्रेस चीज होती है इस तरह फसे रहना तो यह उस चीज को डाग्नॉस करेगा और अलार्म करेगा ताकि हम लोग समय रहते हैं उस चीज को सही कर सकें क्योर कर सकें साथी साथ यह अलग तरह की गैसे भी डिटेट करेगा कि अंदर किस तरह के विबिन पका के डेंजर लेवल ऑफ बढ़ रहे हैं जैसे कि मीधेन के वहां चांसे बहुत होते हैं और जब ड्रिलिंग करते हैं मीधेन होती है तो सपार्ण से कमबस्यन भी हो सकता है जो कि ब्लास्ट में भी बडल सकता है तो इस तरह के जो incidents होते है वो इससे बचाव जाएंगे दूसरी चीज यह है कि यह एक ह इस जगे फसा हुआ है यहां पर focus करना है इस तरह के drones भी जा रहे हैं क्योंकि यह आपका aerial monitoring पर help करेगा ये जियो टैक्स करेगा और ये तरह तरह के जो आपके एरियल सविलांस के काम होते हैं जो टनल रेस्क्यू में चल रहा है उसको ये लैंड्सलाइट्स को भी मॉल्टर करेगा और इसको होने से पहले ट्रिगर करेगा कोई दिक्कत आती है तो आपको बता दें कि विज्यान के क्षेत्र में मिलिंदराज को उनके ज्वारा किये गए कारियों के लिए बहुत तारीफे मिली हैं उनके इनकामों से पूर्वराश्ट्रपती और साइंटिस्ट एपी जी अब्दुलकलाम भी काफी प्रभावित थे उन्होंने ही आज को खुब बावाई मिली थी गौतलब है कि 15 दिन गुजर चुके हैं और आज 16 दिन है लेकिन मजदूर अभी भी सुरंग के अंदर फसे हैं कभी मशीन खराब हो जाती है तो कभी कोई और अरचन आ जाती है मतलब रेस्क्यू ओपरेशन के काम में बार बार कोई ना दुकावट आही जाती है और ऑपरेशन बीच में ही दोपना पड़ जाता है ऐसे में अब वहां 41 मजदूरों की सेहत कैसी है और उनकी मेंटल हेल्ज कैसी है वो कैसा महसूस कर रहे हैं इसका पता लगाने के लिए ड्रोन के जरिए मजदूरों से संपर्क किया जाएगा ड् 47 मजदूरों को निकालने के लिए चलाए जा रहे रिस्क्यू ऑपरेशन को सफलता पूर्वक पूरा करने में मदद करेंगे बहरहाल अब देखना होगा कि देश भर की दुआएं कब रंग लाती हैं और दो हफते से ज्यादा वक्त से सुरंग में फसे ये मजदूर खुली हवा में सास कब ले पाते हैं फिलहाल इस स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही उत्तरकाशी चनल हाथसे से जुड़ी तमाम लेटेस्ट अपडेट्स और देश दुनिया की बागी खबरों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूले इंडिया पबलिक खबर के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएं ताकि चैनल से जुड़ी किसी भी लेटेस्ट अपडेट्स से आप कहीं चूप ना जाएं झाल